नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target with Ajay sir class में। मैं गौरव कुशवाहा आज आपके लिए 26 और 27 अगस्त 2020 के मोस्ट important current अफेयर के क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आया हूं, जो आपके एग्जाम के लिए important रह सकते हैं। आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या पहली बार विजिट किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन डेली आपको मिल सके और वीडियो के अंत तक हमेशा बने रहें। वीडियो के अंत में हमें क्वेश्चन पूछते हैं, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का फर्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जी सतीश रेड्डी, जो कि डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष हैं। ठीक है, हाल ही में इनका कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे बात हुआ है डीआरडीओ का, तो इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation और इसे हिंदी में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन कहते हैं। इसका स्थापना उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था और मुख्यालय है नई दिल्ली में। ठीक है, और अध्यक्ष है प्रेजेंट टाइम में जी सतीश रेड्डी, जिनका कार्यकाल दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ठीक है, चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एनआरआई एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने एनआरआई एकीकृत पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है, एनआरआई एकीकृत पोर्टल के तहत युवा, युवाओं और मजदूरों को रोजगार, नौकरी और प्रवासी भारतीयों को उनकी समस्याओं का समाधान में मदद मिलेगा। ठीक है, एनआरआई एकीकृत पोर्टल को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने लॉन्च किया है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का थर्ड क्वेश्चन होगा, दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जाकिर खान, जो कि sorry option A Zakir Khan, जो कि दिल्ली अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। ठीक है, जाकिर खान डॉक्टर जफरू, जफरुल इस्लाम का जगह लेंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ नंबर क्वेश्चन होगा आज का, किस कंपनी ने ग्लोबल टीचर अवार्ड से, किस कंपनी को ग्लोबल टीचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A V A tech V वैग को।
ग्लोबल टीचर अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। यह पुरस्कार जल संरक्षण तथा जल की स्थिति को सुधार लाने के लिए प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बात हुआ है वी ए टेच वी वे बैग का, तो इसका स्थापना 1924 को हुआ था और मुख्यालय है चेन्नई में, ठीक है। और प्रेजेंट में M D and C E O हैं राजीव मित्तल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का फिफ्थ नंबर क्वेश्चन होगा हमारा, किस कंपनी ने स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार जीता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, N L C I L ने स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार जीता है, ठीक है। स्वच्छता ही सेवा पुरस्कार स्वच्छता के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो ये जीता है N L C I L ने। तो इसका फुल फॉर्म होता है नए Neyveli Lignite corporation of corporation limited और इसका स्थापना 1956 को हुआ था और मुख्यालय है चेन्नई में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स नंबर क्वेश्चन होगा, टाटा समूह ने डिजिटल सेवाओं के लिए किस नाम से एक ऐप लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुपर, सुपर यहाँ पे सौ हो गया है, मिसप्रिंट हो गया है, सुपर ऐप, ठीक है। सुपर ऐप डिजिटल सेवाओं के लिए लॉन्च किया गया है जो कि टाटा समूह ने किया है, ठीक है। सुपर ऐप में insurance, financial service, health care और बिल पेमेंट जैसी सुविधा उपलब्ध होंगी, ठीक है। चलते हैं सेवन क्वेश्चन की तरफ। किस रेलवे स्टेशन ने बैगेज सैनिटाइजर और पैकेज मशीन लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, Ahmedabad railway station ने बैगेज सैनिटाइजर और पैकिंग मशीन लॉन्च किया है, ठीक है। बैगेज सैनिटाइजिंग और रैपिड मशीन को यात्रियों के सामान की चेकिंग और सैनिटाइजर करने के लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। अहमदाबाद गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवन नंबर क्वेश्चन होगा, सॉरी एट नंबर क्वेश्चन होगा, भारतीय वायुसेना ने किस नाम से मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, my A I A F नाम से भारतीय वायुसेना ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, ठीक है। माई आई ए एफ ऐप वायुसेना संबंधित संपूर्ण जानकारी देगी और वायुसेना में करियर कैसे बनाएं इसकी जानकारी भी देगी, ठीक है। तो यहाँ पे बात हुआ है भारतीय वायुसेना ने का, तो इसका स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुआ था और मुख्यालय है नई दिल्ली में, ठीक है। और वायुसेना दिवस मनाया जाता है 8 अक्टूबर को, ठीक है। वायुसेना के अध्यक्ष हैं air chief marshal R K S Bhadauria, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन होगा, किस ऐप ने ओपन एपीआई सर्विस शुरू की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आरोग्य सेतु ने ओपन एपीआई सर्विस शुरू की है, ठीक है। ओपन एपीआई सर्विस लोगों, व्यापार और अर्थव्यवस्था को सामान्य स्थिति में वापस लाने में मदद करेगा, ठीक है। इसका मकसद कोविड नाइन्टीन के डर से जोखिम को कम करना है, ठीक है। चलते हैं आज के टेंथ नंबर क्वेश्चन की तरफ। टेंथ क्वेश्चन होगा, टेंथ नंबर क्वेश्चन होगा, किस राज्य सरकार ने 108 नए सांस्कृतिक मॉडल स्कूल खोलने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हरियाणा राज्य सरकार ने हाल ही में 108 नए सांस्कृतिक मॉडल स्कूल खोलने की घोषणा किया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इलेवन नंबर क्वेश्चन होगा, वित्त मंत्रालय के अनुसार अब कितने लाख रुपए तक की सालाना कारोबार वाले कारोबारियों को जीएसटी से छूट मिलेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 40 लाख रुपए से अधिक कारोबारियों को वित्त मंत्रालय के अनुसार अब जीएसटी भरना पड़ेगा, ठीक है। शुरू में यह 20 लाख रुपए, इसका सीमा 20 लाख रुपए था, अब इसे बढ़ाकर दोगुना कर दिया गया है, यानी कि 40 लाख रुपए कर दिया गया है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 12 नंबर क्वेश्चन होगा, 8 बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता उसैन बोल्ट कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, वे किस देश से हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जमैका के उसेन बोल्ट, जो कि 8 बार ओलंपिक चैंपियन रह चुके, ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता रह चुके हैं, वही अभी हाल ही में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 13 नंबर क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस पूर्वोत्तर राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, असम। असम राज्य में भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे का उद्घाटन किया गया है, ठीक है। यह ब्रह्मपुत्र नदी पर गुवाहाटी शहर और उत्तरी गुवाहाटी को जोड़ता है। इस रोपवे की कुल लंबाई है 1.8 के एम, ठीक है, 1.1 किलोमीटर, ठीक है। चलते हैं लास्ट VIDEO के क्वेश्चन की तरफ। लास्ट VIDEO में हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, उत्तर प्रदेश सरकार ने बुंदेलखंड में जल संकट को हल करने के लिए किसके साथ सहयोग योजना पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि ग्रीन कर दिया गया, ठीक है। इजराइल के साथ उत्तर प्रदेश सरकार ने बुंदेलखंड क्षेत्र में जल संकट को हल करने के लिए एक सहयोग योजना पे हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। इसका उद्देश्य बुंदेलखंड के सूखा प्रभावित क्षेत्रों में जल संकट का समाधान करना है, ठीक है। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का क्वेश्चन होगा। इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा, ठीक है। किस फुटबॉल क्लब ने 2019-20 यूईएफए चैंपियन लीग का खिताब जीता है, जीत लिया है? तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आशा करते हैं आपको VIDEO अच्छा लगा होगा। यदि आपको VIDEO अच्छा लगा हो प्लीज़ आप VIDEO को लाइक करें, और आपने यदि हमारे चैनल TARGET WITH AJAY SIR को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा VIDEO को शेयर करें। आप इस VIDEO का pdf हमारे Telegram group TARGET WITH AJAY SIR से डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.